हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ Free Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब करके रख सकते हो, यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ है सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो अगर आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे आप सभी लोगों ने देख ही लिया है कौन सी चीज़, यस अमेरिकन बाजार में जोरदार तेजी देखने को मिली। अभी भी बाजार 500 प्लस पॉइंट के साथ यहाँ पे चल रहे हैं। हम लोग प्रे करेंगे कि बाजार ऐसा ही चले तो इंडियन मार्केट के गैप अप ओपनिंग के लिए यहाँ पे बहुत ही मददगार ये चीज़ साबित हो सकती है। इसके पीछे का रीज़न भी ऑलरेडी मैं दो वीडियोज़ में कवर कर चुका हूँ। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी आर्टिकल्स आना शुरू हो चुके हैं कि यूएस Inflation साढ़े आठ परसेंट तक हम लोग को आते हुए देखने को मिला, पहले नाइन पॉइंट वन था, राइट। सो Inflation में यहाँ पे हम लोग को कमतरता देखने को मिली, राइट, महंगाई में कमतरता देखने को यहाँ पे मिली। सो इसीलिए अमेरिकन बाजार में जोरदार तेजी देखने को यहाँ पे मिली है। तो सर एग्जैक्टली टॉपिक क्या है यहाँ पे? तो दोस्तों यहाँ पे टॉपिक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी खबर फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, ये कौन सी खबर की यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों, तो मैं आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पे, अ, यूजुअली देखा गया तो शायद से इससे रिलेटेड ज़्यादा डेटा आप लोगों को देखने को और सुनने को पढ़ने को यहाँ पे नहीं मिलेगा। हाँ, शायद से ऐसा हो सकता है कि कल यहाँ पे सुबह business चैनल के ऊपर इससे रिलेटेड बातचीत यहाँ पे हो सकती है। सो दोस्तों अभी अभी खबर यहाँ पे सामने आ चुकी है कि यहाँ पे सरकार से रिलेटेड दोस्तों बहुत ध्यान से सुन लेना कि कल के ही दिन, यस दोस्तों कल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, बताया जा रहा है कि शाम को पाँच बजे या फिर साढ़े पाँच बजे ये बैठक, ये मीटिंग यहाँ पे बुलाई जा चुकी है। सो ये मीटिंग, ये बैठक किससे रिलेटेड है, मैं इंडिया की ही बात कर रहा हूँ। सो दोस्तों ये जो बैठक है वो मतलब किस किस को यहाँ पे बुलाया जाने वाला है। सो दोस्तों जितने भी डिपार्टमेंट्स यहाँ पे रहते हैं, बड़े-बड़े डिपार्टमेंट्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, उनके हेड को यहाँ पे बुलाए जाने वाले, बड़े-बड़े ऑफिशियल्स को बुलाए यहाँ पे जाने वाले। जैसे कि अगर हम लोग बात करें फूड से रिलेटेड जो बड़ा डिपार्टमेंट रहता है उसके बड़े ऑफिशियल्स आएंगे। उसी के साथ साथ business से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो इससे रिलेटेड यहाँ पे लोग आएंगे। प्लस उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो दोस्तों यहाँ पे कह सकते हैं कॉमर्स इंडस्ट्री से रिलेटेड जो रहते हैं वो लोग यहाँ पे आ जाएंगे। पेट्रोलियम से रिलेटेड जो इंडस्ट्री है उससे रिलेटेड जो बड़े ऑफिशियल्स है वो हम लोग को देखने को मिलेंगे। कंज्यूमर डिस्ट्रीब्यूटर से रिलेटेड जो लोग हैं वो सारे यहाँ पे आने वाले हैं। सो दोस्तों बताने का मकसद क्या है, बताने का मकसद ये है कि जितने भी ये डिपार्टमेंटल जो बड़े-बड़े लोग हैं सरकार से जुड़े हुए एजेंसी से, उनकी हम लोग को एक बहुत बड़ी बैठक अभी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाली है, राइट। एंड उस बैठक का एजेंडा क्या है दोस्तों, उस बैठक का एजेंडा रहने वाला है यही Inflation. ये अभी अभी हम लोग को एक खबर देखने को मिल रही है कि कल पाँच बजे साढ़े पाँच बजे शाम की मैं बात कर रहा हूँ, सुबह की नहीं, शाम को आप लोगों को पाँच बजे साढ़े पाँच बजे ये बैठक देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। एंड Inflation को और कैसे कम किया जाए इसके ऊपर ये बातचीत यहाँ पे होने वाली है। एंड कुछ यहाँ पे हम लोग को एक्शंस भी देखने को मिल सकते हैं। डेफिनेटली यहाँ पे जो भी इस बैठक में डिसाइड होगा उससे रिलेटेड एक रिपोर्ट प्रेजेंट किया जाएगा, राइट। अभी वो रिपोर्ट पब्लिकली प्रेजेंट होता है या फिर ये डायरेक्टली पीएमओ को ये रिपोर्ट जाएगा, या अभी इससे रिलेटेड किसी को भी ये चीज़ यहाँ पे पता नहीं है। यूजुअली ये पीएमओ को ही जाएगा एंड शायद से पीएमओ के ओर से हम लोग को फाइनल डिसीजन यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल सकता है। पर जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे ये जो मीटिंग रहने वाली है ये इंपॉर्टेंट क्यों रहने वाली है एंड बाजार का इससे रिलेटेड क्या लिंक है। अच्छी बात यह है कि बताया जा रहा है ये बैठक, जैसे मैंने बताया कि पाँच साढ़े पाँच बजे बताया जा रहा है एंड मार्केट तो साढ़े तीन बजे क्लोज होता है। तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि कल का दिन अगर अमेरिकन बाजार तेज़ रहता है तो कल का दिन इंडियन मार्केट एंजॉय यहाँ पे कर लेगा, ऐसा हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। बट उसके बाद क्या होगा, राइट, ये डिपेंड करता है उस बैठक में क्या फैसला होता है उसके हिसाब से। मतलब देखिए inflation यहाँ पे आज भी आप लोगों को पता है, इंडिया के हिसाब से बात करें तो छः परसेंट का दायरा जो दायरा रहता है, आज भी उसके बाहर ही हम लोग को inflation देखने को मिल रहा है, चाहे वो कितना भी कम क्यों ना हो, वो हम लोगों ने देख लिया। प्लस एमपीसी की बैठक में भी शक्तिकांता दास जी ने यहाँ पे बोल दिया है कि हमारा जो छः परसेंट का जो टारगेट यहाँ पे रहता है, मतलब टारगेट मतलब जो दायरा रहता है उसके अंदर inflation यहाँ पे लाने के लिए एटलीस्ट अगर देखा गया तो यहाँ पे हम लोग को जैन फेब मार्च मतलब जो क्वार्टर फोर रहता है उसमें हम लोग को शायद से inflation वहाँ तक आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। एंड अगर उसके पहले अगर inflation को यहाँ पे इस दायरे के अंदर लाना है तो यहाँ पे और सरकार के ओर से यहाँ पे सख्त कदम यहाँ पे उठाए जाने चाहिए, क्योंकि आरबीआई की अगर हम लोग बात करें उनके तो लिमिटेशंस है ना, रेट हाइक कर करके वो कितना करेंगे, राइट। सरकार ने भी कुछ चीज़ें यहाँ पे करनी चाहिए एंड ऐसी बात नहीं कि सरकार ने कुछ स्टेप्स नहीं उठाए, सरकार ने भी कुछ स्टेप्स उठाए हैं। एंड दोस्तों ये बैठक में यही चीज़ों के ऊपर फैसला होने वाला है कि और कौन सा ऐसा सेक्टर है, बहुत अच्छी तरीके से सुन लेना दोस्तों, कि और कौन सा ऐसा सेक्टर है जहाँ पे हम लोग यहाँ पे मतलब सख्त कदम उठा सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको यहाँ पे पता होना चाहिए दोस्तों कि महंगाई काबू करने की अगर बात होगी, उससे रिलेटेड बैठक रहेगी तो कस्टमर जो रहते हैं, राइट, आम आदमी की अगर हम लोग बात करें उनके लिए अच्छी बात रहती है। बट जब भी आम आदमी मुस्कुराता है, Stock Market के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, business के हिसाब से बात करें, तो आपको पता है दोस्तों वहाँ पे हम लोग को डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिलेगी, क्योंकि वहाँ पे आप सब लोगों को पता है कि बिजनेसेस के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस आ जाएंगे। मतलब जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया कि inflation को कंट्रोल करने के लिए ये बताया जा रहा है कि कोई ना कोई सेक्टर जो यहाँ पे अभी भी अगर देखा गया तो यहाँ पे inflation मतलब वहाँ पे बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, वहाँ पे सरकार सख्त कदम उठा सकती है। जैसे कि अगर हम लोग बात करें कोई एक्स्ट्रा tax लगा सकती है, यस, या फिर कोई एक्स्ट्रा ड्यूटीज़ लगा सकती है, मतलब वही ड्यूटीज़ टैक्सेस वही सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। शायद से एक्सपोर्ट होने वाली चीज़ें उनके ऊपर एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा tax लगाया जा सकता है, तो डिस्करेज करेंगे एक्सपोर्ट को कि वही सामान यहाँ पे इंडिया में ही रहे, तो इसके चलते क्या हो जाएगा, ज़्यादा सप्लाई हो जाएगा, तो ऑटोमेटिकली हम लोगों को प्राइस नीचे आते हुए देखने को मिल जाएंगे। या फिर ऐसा भी हो सकता है, क्या किया जा सकता है, यस, इंपोर्ट से रिलेटेड जो टैक्सेस लगते थे, ड्यूटीज़ लगते थे, उसको कम किया जा सकता है। सो बाहर के कंपनीज यहाँ पे इंडिया में आके सस्ता सामान यहाँ पे बेचेगी तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे क्या हो जाएगा कि बाकी के जो डोमेस्टिक प्लेयर्स है वो भी अपना दाम यहाँ पे कम करना यहाँ पे शुरू कर देंगे। सो इंपोर्ट से रिलेटेड जो टैक्सेस है वो कम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। ऐसे कुछ चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकती है। एंड अल्टीमेटली इसका आउटकम क्या निकलेगा? इसका आउटकम ये निकलेगा कि जो भी यहाँ पे जिससे रिलेटेड भी फैसला हो जाता है, जो भी business रहेगा एंड उससे जुड़ी हुई जितनी भी कंपनीज रहेगी उनके लिए तो ये बैड न्यूज़ है। बैड न्यूज़ कैसे? ऑब्वियसली जैसे मैंने आप लोगों को बताया, उनके अगर प्रोडक्ट्स के दाम, सर्विसेज के दाम अगर कम हो जाते हैं तो ऑब्वियसली उनका रेवेन्यू आने वाले समय में, आने वाले क्वार्टर में यहाँ पे इंपैक्ट हो सकता है एंड मार्जिन भी इंपैक्ट हो सकता है। एंड ये आप लोगों को पता ही है कि इस तरीके की साइकिल यहाँ पे चलती रहती है। सो डेफिनेटली दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि ये जो सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है कि ये कल हम लोग को अभी अभी ये न्यूज़ यहाँ पे सामने आ चुकी है। मैं आप लोगों को उस मीटिंग का मतलब वो नाम भी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि वो बैठक कौन सी है, आईएमजी की बैठक। यस दोस्तों, कौन सी बैठक? आईएमजी की बैठक हम लोग को कल यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। अभी इसका फुल फॉर्म भी अगर आप लोगों को चाहिए तो इन, इंटर मिनिस्ट्रल ग्रुप, इनकी बैठक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। जैसे मैंने कहा कि सारे मिनिस्ट्रियल ग्रुप यहाँ पे आने वाले, उनके हेड ऑफिसेज जितने भी यहाँ पे ऑफिशियल्स है वो यहाँ पे आने वाले हैं एंड इससे रिलेटेड कोई ना कोई फैसला यहाँ पे हो सकता है। कुछ ऐसे फैसले भी हो सकते हैं जो कि यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं आउट ऑफ the market भी रह सकते हैं। आउट ऑफ the market मतलब यहाँ पे ऐसे कुछ कमोडिटीज़ है उनके ऊपर भी क्या किया जा सकता है, कोई ना कोई यहाँ पे डिसीजन आ सकता है। अभी कमोडिटीज़ की बात करूँ तो आप सभी लोगों को पता है गेहूँ, यस, गेहूं की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो आप सभी लोगों को पता है उनके भी दाम हम लोग को यहाँ पे अच्छे खासे बढ़ते हुए देखने को मिले। अभी उसको कम करना है तो कोई ना कोई उससे रिलेटेड जो business करने वाली कंपनीज है उनके ऊपर कोई ना कोई रेस्ट्रिक्शन आ सकता है, एक्स्ट्रा tax लग सकता है, वो चीज़ें हम लोग को देखने को मिलेगी, राइट। अगेन कहना चाहूँगा एज अ कस्टमर हम लोगों के लिए अच्छी बात है, बट अगर इससे रिलेटेड जो भी शेयर्स रहेंगे उनके ऊपर हम लोग को दबाव देखने को यहाँ पे मिल सकता है। या फिर अगर हम लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं और कौन सी चीज़ आती है, राइस की बात करें, चावल की बात करें, तो इससे रिलेटेड भी कोई ना कोई फैसला आ सकता है। ये जस्ट मैंने एक ओवरव्यू एंड एग्जांपल दिया है। तो यही सारी बातें हम लोग को उस सारी बैठक में हम लोग को यहाँ पे बातचीत होते हुए देखने को मिलने वाली है। एंड खास करके जो एडिबल ऑयल वाले जो कंपनियां रहेंगी वो तो यही रिक्वेस्ट करेंगी कि हमारे ऊपर ऑलरेडी आपने दो बार वार लगा दिया है, दो बार यहाँ पे आप लोगों को पता ही है एडिबल ऑयल को सरकार ने बोला था कि अपने दाम कम कर दो, दो बार किया है इन्होंने एंड इसके चलते अच्छा खासा पिटाई एडिबल ऑयल वाले कंपनीज की हुई है। सो डेफिनेटली ये चाहेंगे कि हमारे ऊपर वापस एक और बार अटैक ना हो यहाँ पे inflation को काबू करने के लिए, वरना कंपनी के बिजनेसेस यहाँ पे हम लोग को खराब होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। तो इसलिए मैंने कहा कि यहाँ पे आप लोगों को कि कल का दिन ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट रहेगा। बट येस, ये भी इंपॉर्टेंट उतनी बात रहेगी कि ड्यूरिंग the market साढ़े तीन बजे तक यहाँ पे इसका कोई भी इंपैक्ट देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगा। हाँ, न्यूज़ कोई ना कोई फ्लैश यहाँ पे होती सक, हो सकती है कि ये हो सकता है, वो हो सकता है, पॉसिबिलिटी वाली चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल सकती है, बट जो भी एक्चुअल बैठक है वो हम लोग को मार्केट क्लोज हो जाने के बाद देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। बट डेफिनेटली inflation को काबू करने के लिए अगर कोई भी यहाँ पे सरकार न्यूज़ लेकर आती है तो डेफिनेटली Stock Market में क्या है, कॉर्पोरेट्स है, बिजनेसेस है, कंपनीज है, उनके लिए वो बैड न्यूज़ ही रहती है एंड इसके चलते उनके शेयर प्राइस के ऊपर हम लोग को इंपैक्ट देखने को यहाँ पे मिल सकता है। अगेन कहना चाहूँगा, वो एक टेम्पररी इंपैक्ट रहता है, ऐसा नहीं कि कंपनी बंद ही हो गई, सब कुछ जीरो ही हो गया करके, राइट। बट फिलहाल जो सरकार का टारगेट है उन्होंने खुद बताया था एंड जितने भी दुनिया भर के सरकारें हैं सेंट्रल बैंक से, उनका फिलहाल का टारगेट एक ही है कि inflation को काबू में लाया जाए। एक बार inflation काबू में आ गया then वापस सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे जैसे पुरानी थी वैसे यहाँ पे कर सकते हैं। सो इसीलिए ये सारी चीज़ें जस्ट अभी अभी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। प्रेजेंटेशन खराब था बट यहाँ पे इससे रिलेटेड प्रॉपरली कोई आर्टिकल भी नहीं मिला था, इसलिए यहाँ पे इस वे से आप लोगों को जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो यहाँ पे मैंने बोलकर बताए हैं। जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ लगती है आप चाहो तो उसको नोट करके यहाँ पे रख सकते हो। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अभी देख लेते हैं कि कल यहाँ पे इससे रिलेटेड क्या न्यूज़ आती है। एंड जैसे मैंने कहा कि जो रिपोर्ट यहाँ पे बनेगी अगर वो डायरेक्टली पीएमओ तक जाती है तो फिर हम लोग को उसका आउटकम भी शायद से ना देखने को मिले, राइट। सो ये भी एक चीज़ है। तो वो तो सारी बट वाली बातें है, जो, जो भी न्यूज़ आ जाती है बाजार क्लोज हो जाने के बाद उससे रिलेटेड अपडेट कल के दिन भी मैं एक छोटे से वीडियो में भी आप लोगों को यहाँ पे बता दूंगा। एंड अगर वो पब्लिश ही हो गई तो फिर पूरे मार्केट को यहाँ पे पता चल जाएगा कि क्या फैसला इन्होंने यहाँ पे लिया है, किसके ऊपर यहाँ पे इस वक्त यहाँ पे एक्स्ट्रा tax यहाँ पे लग सकता है, कोई बोझ आ सकता है, ड्यूटीज़ लग सकती है, रिस्ट्रिक्शन आ सकते हैं, ये कल ही पता हम लोग को यहाँ पे चल जाएगा। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है ये भी कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों के सारे videos free of cost provide कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।